यौन महोबा की धरा में आलहा उदल और वीर चंदलों की वीरता कण कण में समाई है वा महोबा के वासियन को हमा कोटी कोटी पनाम पोचे उत्रप्रदेश के राजपाल श्रीबती आनंदी बेन पटेल यूपी के लोग प्रिय कर्म योगी मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाज जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी गजेजरसी सेखावज जी यूपी सरकार में मंत्री डक्टर महेंडर सी जी जी एस धरमेश जी सांसद में मेरे साथी आरके सिंग पटेल जी श्री पुष्पेंद्र सी जी यूपी विदान परिशत और विदान समा के साथी श्री स्वतंत्र देव सी जी श्री राकेज गोश्वामी जी अन्य जनप्रतिनी दिगन और यहां पधारे मेरे प्यारे भाई और बहनों महोबा की एतिहासिक धर्ती पर आकर एक अलग ही अनुभूती होती है इस समय देश देश की आज़ादी और राष्ट निर्माण में जन जातिय साथियों के योगदान को समर्पीत जन जातिय गवरव सब्ता भी मना रहा है इस समय पर वीर आलहा और उदल की पुन्य भूमी पर आना यह मेरे लिए बहुत बड़ा सौभाग्या है गुलामी के उस दोर में भारत ने एक नई चेतना जगाने वाले गुरु नानक देवजी का आज प्रकाश परव भी है मैं देश और दुनिया के लोगों को गुरु परव की भी अनेक अनेक सुब कामनाई देता हूं आज ही भारत की वीर बेटी बुन्देल खंड की शान विरांगना रानी लक्ष्मी बाई की जैन्ती भी है इस कारकम के बाद मैं जासी भी जाओंगा डिफेंस का एक बहुत बड़ा कारकम बहाँ चल रहा है भाई और बहनों बीते साथ सालों में हम कैसे सरकार को दिल्ली के बंद कमरों से निकाल कर देश के कौने कौने में लाए है महोबा ये इसका साक्षात गवा है ये धर्ती ऐसी योजनाओं ऐसे फसकलों की साक्षी रही है जिनोंने देश की गरी माताओं बेनों बेटियों के जीवन में बड़े और सार्थक बदलाव किये कुछ महिने पहले ही यहां से पुरे देश के लिए उजवला योजना के दूसरे चरण की शुरुवात की गई मुझे आद है कुछ साल पहले मैंने महोबा से ही देश की करोडों मुस्लिम बेहनों को और मुस्लिम बेहनों को वादा किया था कि मैं मुस्लिम बेहनों को तीन तलाग की परेशानी से मुक्ति दिला कर रहूँगा महोबा में किया वो वाइदा पूरा हो चुका है भाई और बेहनों अब आज मैं यहां बुंदेल खंडी बेहनों और मेरे प्यारे किसान भाई और बेहनों को बहुत बड़ी सौगात सौपने आया हूँ आज अर्जुन सहायक परियोजना रतवली बांध परियोजना भावनी बांध परियोजना और मजगाव चिल्ली स्पिकलर सिंचाई परियोजना का लोकारपन करने का मुझे सौभाग मिला है तीन हजार करोड रुपे से अधिक की लागत से बनी इन परियोजनाओं से महोबा के लोगों के साथ ही हमिरपूर, बांधा और ललितपूर जिले के भी लाखों लोगों को लाखों किसान परिवारों को लाब होगा इन से चार लाख से अधिक लोगों को पीने का शुद्ध पानी भी मिलेगा पीडियों से जिस पानी का इंतजार था वो इंतजार आज समापत होने जा रहा है साथियों, आपका उत्सा मेरे सर आँखों पर आपका प्यार मेरे लिए बहुत कुछ है लेकिन मेरे आपसे मेरी प्रांसना है देखिये आगे जगा नहीं है आप आगे मतानी कोजिश करिए और वहाँ भी थोड़ा शान्ती रखिए साथियों, गुरु नानक देवजी ने कहा है पहला पानी जियो है जित हरिया सब कोई यानि पानी को हमेशा प्राफिक्ता देनी चाहिए क्योंकि पानी से ही सारी सुरुष्टी को जीवन मिलता है महोबा सहीत ये पूरा शेत्र तो सेंकडो वर्ष पहले जल समरक्षन और जल प्रबंद्रक का एक उत्तम मोडल हुआ करता था बुन्देल, परिहार और चंदेल राजाओं के काल में या सालो तलाबों पर जो काम हुआ वो आज भी जल समरक्षन का एक बहत्रीन उदाहरन है सिंद्र, बेतवा, दसान, केन और नर्दा जैसी नजियों के पानी ने बुन्देल खंड को समरुद्धी भी दी प्रसिद्धी भी दी यही चित्रकूट यही बुन्देल खंड है जिसने बढवास में भी प्रभुराम का साथ दिया यहां की बनसंपदा में भी उन्हें आशिरवाद दिया लेकिन साथियों सवाल यह कि समय के साथ यही छेत्र पानी की चुनोसियां और पलायन का केंद्र कैसे बन गया क्यों इस छेत्र में लोग अपनी बेटी को ब्याहने से कतराने लगे क्यों यहां की बेटियां पानी वाले खेत्र में शादी की कामना करने लगी इन सवालों के जबाब महोबा के लोग बुंदेल खन के लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं बिल्ली और उत्तर प्रदेश में लंबे समय तक सासन करने वालों ने बारी बारी से इस छेत्र को उजाडने में कोई कसर नहीं छोड़ी यहां के जंगलों को यहां के संसाधनों को कैसे माफिया के हवाले किया गया यह किसी से छिपा नहीं है और अब देखिये जब इनी माफियाओं पर यूपी में बुल्डोजर चल रहा है तो कुछ लोग हाय तोबा मचा रहे हैं यूपी के विकास के काम बुन्देल खन के विकास के काम रुकने वाले नहीं है साथियों इन लोगों ने बुन्देल खन के साथ जैसा बरताव किया उसे यहां के लोग कभी भी भुल नहीं सकते नलकूप हैंपम की बाते तो बहुत हुई लेकिन पहले की सरकारों ने इन नहीं बताया कि भुजल के अभाव में उससे पानी के से आएगा ताल तलया के नाम पर फीते बहुत काटे लेकिन हुआ क्या मुझसे बहतर आप जानते हैं बांधों तालाबों के नाम पर खुदाई की योजनाओं में रहे इससे उनको कोई सरोकार नहीं रहा भाई और बहनों इन्होंने कैसे काम किया इसका एक उधारन ये अरजुन सहायक परियोजना है वर्षों तक ये परियोजना लटकी रही अधूरी पड़ी रही 2014 के बाद जब मैंने देश में ऐसी लटकी हुई परियोजना है ऐसी लटकी हुई सिच्चा योजनाओं का रिकॉर्ड मंगवाना शुरू किया अरजुन सहायक परियोजना जल्द से जल्द पुरी हो इसके लिए भी उस समय की यूपी सरकार से कई बार चर्चा की अनेक सर पर चर्चा की लेकिन बुन्देल खन के इन गुनेगारों ने यहां सिच्चाई परियोजनाओं को अप पूरा करने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई 2017 में योगी जी की सरकार मनने के बार आखिर कार इस परियोजना पर काम की गति बढ़ाई गई और आज ये परियोजना आपको बुन्देल खन के लोगों को समर्पीत है दसकों तक बुन्देल खन के लोगों ने लूटने वाली सरकारे देखी है पहली बार बुन्देल खन के लोग यहां के विकास के लिए काम करने वाली सरकार देख रहे हैं बुन्देल खन के मेरे भाईयों भेनों इस कटू सत्य को कोई भुला नहीं सकता है कि वो उत्तर पदेश को लूट कर नहीं ठकते थे और हम काम करते करते नहीं ठकते हैं साथियों किसानों को हमेशा समस्याओं में उल्जाए रखना ही कुछ राजनितिक दलों का आधार रहा है यह समस्याओं की राजनिति करते हैं और हम समाधान की राष्टनीति करते हैं केन बेतवा लिंग का समाधान भी हमारी ही सरकार ने निकाला है सभी पक्षों से समवाध करके रास्ता निकाला है केन बेतवा लिंग से भी भविश में यहां के लाखों किसानों को लाभ होने वाला है योगी जी की सरकार ने बीते साड़े चार साल के दोरान मुन्वेल खंड में पानी की अनेकों परी योजनाओं पर काम शुरू करवाया है आज मजगाव चिली स्प्रिंकलर योजना जैसी आधुनिक टेक्निक का लोकारपन सिज्जाई में आ रही आधुनिकता को दिखाता है साथियों मैं जिस गुजरात से आता हूं बहा की जमीनी हकीतर जो पहले के गुजरात के हाल थे वो परिस्तितियां बुंदेल खुन से जराबी अलग नहीं थी और इसलिए मैं आपकी परेशानियों को समझता हूं आपकी तकलिप को समझता हूं मान मर्दा के आसिरवात से सरदार सरोवर बांद के आसिरवात से आज गुजरात में कच्चता ग्रेगिस्तान में भी पानी पहुंच रहा है जैसी सफलता हमने गुजरात में पाई वैसी ही सफलता बुंदेल खन में पाने के लिए हम दिन रात जुटे हुए है अज कच्च हिंदुस्तान के जो प्रमूप जीलें हैं तेज गती से आगे बढ़ने वाले उन तेज गती से आगे बढ़ने वाले जीलों में कच्च हो गया है अगए उत्तर प्रदेश के भी कई राकों के मेरे भाई बेन अपना भाग कच्छ में आकर क्या आजमा रहे हैं और कच्छ के मेरे अनुभाव से कहता हूँ हम बुंदेल खंड को भी फिर से वो ताकत दे सकते हैं फिर से नई जिन्दगी दे सकते हैं यहां की माताओं बेहनों की सबसे बड़ी मुश्किल को दूर करने के लिए बुंदेल खंड में जल, जीवजन, मिशन के तहद भी तेजी से काम हो रहा है बुंदेल खंड और साथ साथ बिंद्याचल में पाईप से हर घर में पानी पहुँचे इसके लिए विशेश अभियान चलाया जा रहा है भाई और बहनों, परिवार बादियों की सरकानों ने दसकों तक यूपी के अधिकतर गाउं को प्यासा रखा कर्म योगियों की सरकानों ने सिर्फ दो साल के बीतर ही तीस लाग परिवारों को यूपी में नल से जल दिया है परिवार बादियों की सरकारों ने बच्चों को बेटियों को स्कूलों में अलग सोचा ले पीने की पानी की सुविदाओं से बंचित रखा कर्म योगियों की डबल इंजिन की सरकार ने बेटियों के लिए स्कूल में अलग टॉइलेट भी बनाए और यूपी के एक लाग से अधिक स्कूलों हजारों आंगनवाडी केंद्रों तर नल से जलबी पहुचाया जब गरीब का कल्यान ही सर्वोच्ट्य प्रात्विक्ता हो तो ये ऐसे ही काम होता है इतनी तेजी से काम होता है बाई और बेनों हमारी सरकार ने बीज से लेकर बाजार तक हर स्थर पर किसानों के हित में भी कदम उठाए हैं बीते साथ सालों में साड़े सोला सो से अधिक अच्छी क्वालिटी के भीज तैयार किये गए हैं जिन में से अनेक भीज कम पानी में अधिक पैदावर देते हैं आज बुन्देल खंड की मिट्टी के अनुकुल मोटे अनाच दलहन और तिलहन पर सरकार विशेयत फोकस कर रही है बीते सालों में दलहन और तिलहन की रिकॉर्ड खरिजी की गई है हाल में सरसों मसूर जैसी अनेक दालों के लिए चार सो रुपिये प्रती क्विंटल तक MSP बढ़ाया गया है भारत खाने के तेल में आत्म निर्वर बने खाने का तेल विदेश से आयाद करने के लिए जो हर वर्ष हम असी हजार करोड रुपिये विदेश भेजते हैं वो असी हजार करोड किसानों के पाँच जाएं आपको मिले देश के किसानों को मिले इसके लिए राश्रियम मिशन शुरू किया गया है इसे पुंदेल खंके किसानों को भी बहुत मदद मिलने वाली है भाई और बहनों परिवार बाजियों की सरकारे किसानों को सिर्फ अभाव में रखना चाहती थी वो किसानों के नाम से गोशनाय करते थे लेकिन किसान तक पाई भी नहीं पहुँचती थी जबकि पी-एम किसान सम्मान निजी से हमने अब तक एक लाग बासट हजार करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक खातों में बेजे हैं ये पूरी रकम हर किसान परिवार तक पहुँची है परिवार वादियों ने तो छोटे किसानों पशुपालकों को किसान क्रेडिट कार की सुविजा से भी बंचित रखा था हमारी सरकार ने छोटे किसानों को किसान क्रेडिट कार की सुविजा से भी जोडने का काम किया है बाई और बहनों हम बुंदेल खंड से पलायन को रोकने के लिए इस खेत्र को रोजगार में आत्मंदिर भर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है बुंदेल खंड एक्ष्प्रेस यह बुंदेल खंड एक्ष्प्रेस वे और यूपी डिफेंस कोरिडोर भी इसका एक बहुत बड़ा प्रमाण है आने वाले समय में यहां सेंकडों उद्योग लगेंगे युवाओं को यहीं रोजगार मिलेगा अब इन इन इलाकों की किस्मत शिर्पेक महोट सब की महताज नहीं रहेगी यहीं नहीं इस छेत्र के पास इतिहास आस्था संस्कृति और प्रकृति का जो खजाना है वो भी रोजगार का बहुत बड़ा माद्यम बनता जा रहा है यह खेत्र तिर्थों का खेत्र है इस्थान को गुरु गोरग नाज्दी का अथिर्वाद मिला हुआ है रहिला सागर सुर्य मंदीर हो मा पितांबरा शक्ति पीठ हो चित्र कुट का मंदीर हो सोनागीरी तीर्थ हो यहां क्या नहीं है बुंदेली भाषा, काज्य, साहित्य, गीत, संगीत और महोबाकी, शान, देशावरी पांद इनसे कौन आकर्षित नहीं होगा रामा एंड सरकीट योजना के तहट यहां के अनेक तिर्थों को विश्चित किया जा रहा है बाई और बेहनों, ऐसे ही अनेक कारकमों से दबल इंजिन की सरकार इस दसक को बुंदेल खनका उत्तर प्रदेश का दसक बनाने में जुटी है इस दबल इंजिन को आपके आसिरवाद की शक्ति मिलती रहेगी इसी विश्वास के साथ मैं आप सब की इजाज़त लेकर के यहां से अब जांसी के कारकम के लिए रवाना होने वाला हूँ आप इतनी बड़ी तादाज में आकर के हम सब को आशिरवाद दिये इसके लिए मैं रिज़ए साब का बहुत बहुत आबारी हो मेरे साथ बोलिए भारत माता की